तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Maison Alhambra के zaffiro Collection Regale के बारे में। Hello Dosto, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Fragstalk. इस चैनल पे हम fragrance रिलेटेड बातें करते रहते हैं, तो प्लीज लाइक इस वीडियो को जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। अब बात करते हैं सीधे इसके Presentation के बारे में। तो बहुत ही खूबसूरत सा क्लासिक Presentation आपको देखने को मिलता है। ये जो पूरा का पूरा बॉक्स है बहुत सॉलिड तरीके से बना हुआ है, मेड इन यूएई प्रोडक्ट है, पीछे होलोग्राम देखने को मिलेगा। Maison Alhambra बहुत ज्यादा अच्छे काम कर रहा है और 2023 में इन्होंने धूम मचा रखी है। कई सारे फ्रेग्रेंसेस के क्लोन लाए हैं, लेकिन स्पेशली Maison Alhambra का जो zaffiro Regale कलेक्शन है ये किसका क्लोन करता है ये आज तक डिस्क्लोज नहीं हुआ है। इवन इसके नोट्स भी क्लियरली मेंशन नहीं हुए हैं, तो हमें कैसा लगता है वो आगे मैं बताऊंगा। कुछ इस तरीके से स्लाइडिंग तरीके से ओपन होता है और अंदर एक और बॉक्स देखने को आपको मिल जाता है और ये जो ओपन होता है वो कुछ इस तरीके से ओपन होता है। तो बड़ा ही खूबसूरत सा Presentation है और अगर आपको किसी को गिफ्ट देना है तो भी बहुत बढ़िया है और अगर आपको खुद को परचेस करना है तो, तो फिर बात ही कुछ और है। और जो बॉटल है वो बढ़िया सी खूबसूरत सी ब्लू थीम में बॉटल दी हुई है, काफ़ी सॉलिड बॉटल है, थिक ग्लास की है। और ये जो कैप देखने को मिलता है वुडन कैप है और ब्लैक पेंट उस पर किया हुआ है, पूरा का पूरा वुडन ही है। आप सीधे इसे स्प्रे करते हैं और fragrance के बारे में बात करते हैं। बहुत बढ़िया स्प्रे है, बहुत बढ़िया थ्रो है और जैसे ही आप इसे स्प्रे करेंगे बहुत खूबसूरत से क्लासिकल वाइब्स आपको आने लगेंगे। मुझे नहीं पता कि लोगों को, लोग इसके बारे में क्यों बात नहीं करते हैं, बहुत कम रिव्यू देखने को आपको मिलेंगे, लेकिन ये चीज़ अपने आप में बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ है। बहुत खूबसूरत से स्पाइसी वुडी अकॉर्ड्स आपको देखने को मिलते हैं शुरुआत में। तो जैसे ही आप इसे स्प्रे करेंगे कुछ स्पाइसी अरोमा है, केसर की खुशबू है, सेफ्रॉन जिसे कहते हैं, केसर की खुशबू, उसके साथ में सिनेमन का दालचीनी वाला नोट है और उसके साथ में कार्डेमम की खुशबू है, यानी कि इलायची की खुशबू है। तो ये स्पाइसेस इसमें शुरुआत में एक पंच देते हैं आपको बहुत बढ़िया सा, जो इस पूरी fragrance को मर्दाना खुशबू बनाता है। बिल्कुल भी ये लड़कियों वाली खुशबू नहीं लगती, एकदम मर्दाना खुशबू लगती है जो हर किसी को पसंद आएगी, क्लासिकल वे में जाएगी। तो वो चीज़ है। उसके बाद में जब ये थोड़ा सा और आप समझने लगेंगे तो बहुत अच्छे से वुड का यूज हुआ है, वुडी खुशबू है। अब वुडी खुशबू कैसी है, अगर आप किसी जंगल में जाते हैं और लकड़ियां बहुत सारी कटी हुई है और हल्की सी बारिश हुई हुई है तो वहां से जो बहुत अच्छी सी fragrance जनरेट होगी वो अर्थी टाइप के नोट्स देखने को मिलते हैं, वो वुडी सीडर वुड टाइप का नोट्स देखने को मिलता है, बहुत प्यारा सा। तो वुडी खुशबू है, नमी वाली वुडी खुशबू है, उसके ऊपर ये जो स्पाइसी अरोमा है जो मैंने बताया वो स्पाइसी अरोमा देखने को मिलता है। और उसके बाद में मुझे कहीं ना कहीं बहुत माइल्ड सा एनिमेलिक टोन भी मिलता है, यानी कि जो लेदर का बहुत माइल्ड सा नोट है, लेदरी अकॉर्ड है, वो भी यहाँ देखने को मिलता है। और वही चीज इसे बहुत अपीलिंग बनाती है, एक बोल्ड कैरेक्टर देती है और लोगों को वही चीज ज्यादा पसंद आएगी इस fragrance के अंदर, बहुत ही खूबसूरत। तो ये सारी चीजें मिलके इसे क्लासिकल इफेक्ट देती है, एक नयापन देती है, एक यूनिक कैरेक्टर देती है और नीश क्वालिटी की खुशबू देती है। बड़े बड़े महंगे perfume जो बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस तीस हज़ार के fragrance आते हैं, उस तरीके की fragrance आपको इसमें देखने को मिलती है। आप अगर इसे कंपेयर करना चाहें, अगर आपको टॉम फोर्ड का जो ऊड वुड है वो पसंद आता है तो अगर वो पसंद आता है तो ये आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट पसंद आएगा। दोनों अलग अलग है, लेकिन उस कैटेगरी, उस टाइप का fragrance है, वो वुडी कैरेक्टर है, वो स्पाइसी कैरेक्टर है, उस तरीके के वे में आपको ले जाता है, लेकिन क्लोन बिल्कुल नहीं है। क्लोन तो मुझे समझ नहीं आया कि ये किसका है, लेकिन जो इसकी खुशबू है वो बहुत क्लासिक है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, यूनिक है और मास्टरपीस चीज़ ये बनाई हुई है। तो fragrance तो बहुत बढ़िया है, अगर मार्क्स देना हो तो आराम से नाइन मार्क्स मिल जाएंगे टेन में से। अब बात करते हैं इसके Performance के बारे में कि कितना Performance इसका मिलता है। तो Performance यहाँ आपको थोड़ा सा सेटिस्फाइंग ना कर सकता है, क्योंकि इसका जो Performance है, अगर आप कम स्प्रे लगाते हैं, सात आठ स्प्रे लगाते हैं, तो चार से पाँच घंटे डिटेक्ट होगा आपके क्लोथ्स पे और आपके अराउंड, उसके बाद चला जाता है। लेकिन अगर आप इसके दस से बारह स्प्रे लगाते हैं, बारह प्लस स्प्रे लगाते हैं, तो छह घंटे तक भी लोगों को डिटेक्ट होता है, लेकिन आपके दायरे में बना होता है। इसकी खास बात यह है कि ये क्लोज इनकाउंटर्स के लिए बना है, यानी कि बहुत ज़्यादा लाउड नहीं होता है। शुरुआत में अगर आप दस बारह स्प्रेज भी लगाएंगे तो दो तीन फीट तक का इसका प्रोजेक्शन नहीं होता है। आपके हाथ का जितना दायरा है उतना ही प्रोजेक्शन होता है, तकरीबन डेढ़ घंटे के लगभग। उसके बाद बहुत माइल्ड सा बना होता है। अगर आपको किसी से मिलने जाना है, एकदम नज़दीक से जाना है, तो उनको बहुत अच्छी fragrance आएगी। इसलिए कहा जाएगा कि ये ऑफिस के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। अगर ठंडी का टाइम है, ऑफिस वेयर करना है, बहुत ही सॉलिड चीज़ है। या फिर आप अपने खुद के लिए कोई अच्छी चीज़ लगाना चाहते हैं, या फिर अगर आपकी एज तीस पैंतीस साल से ऊपर की है और आप चाहते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ हो जो वुडी और स्पाइसी कैरेक्टर आपको दे, मर्दाना खुशबू दे, तो आप अपने लिए लगा सकते हैं। बहुत अच्छा एंजॉय आप करेंगे। मैं काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करता हूँ इस fragrance को लगा के, और बहुत अच्छा ब्लेंड ये बनाया हुआ है। तो Performance आपको ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं करेगी। पाँच घंटे आप मान के चलिए, उसके बाद अगर आपको इसकी fragrance चाहिए तो छोटा सा डिकेंट आप ले सकते हैं, कैरी कर सकते हैं और दोबारा रीअप्लाई कर सकते हैं। लेकिन fragrance के मामले में बहुत गजब चीज़ है। कब आप इसे लगा सकते हैं? तो तेज़ ठंडी का मौसम हो या फिर रात का टाइम हो तो ही बहुत बढ़िया सूट करेगा। तेज़ गर्मियों में मैं इसे रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि इसकी वुडी एनिमलिक टोन ज़्यादा लाउड हो सकती है, आपका सिर पकड़ सकती है। लेकिन ठंडा टाइम है, बहुत ही बढ़िया समा बांध देगा और बहुत बढ़िया से एरोमेट, एरोमेटिक इफेक्ट इसके साथ मिलते रहेंगे। तो दोस्तों अगर बात करें फाइनल कंक्लूजन की, तो अगर आपको ऐसी खुशबुएं चाहिए जो आप अपने खुद के लिए लगाएं या फिर बहुत ज़्यादा लाउड ना हो या फिर आपको क्लोज इनकाउंटर्स के लिए चाहिए, मर्दाना खुशबू चाहिए, बहुत अपीलिंग लगे, एरोमेटिक लगे, तो ये चीज़ आपके लिए बहुत बढ़िया है। और अगर आप ऐसा चीज़ चाहते हैं जो मास अपीलिंग हो, जैसे ही आप लगा के जाएं तो जनता आपसे पूछने लगे कि क्या चीज़ लगाया है, तो ये चीज़ वो नहीं है, ये एकदम अलग चीज़ है। बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा। प्राइस रेंज की अगर बात करें तो सत्रह सौ निन्यानवे रुपये पे करंटली Fragstalk डॉट इन जो कि हमारा वेबसाइट है वहां देखने को मिल रही है। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट किस perfume का आप रिव्यू देखना चाहते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। कोशिश कर रहे हैं कि डेली आपके लिए वीडियो लाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।